22 जनवरी का वह दिन जब प्रभु राम अपने 500 साल के लंबे संघर्ष के बाद भव्य महल में विराजमान होंगे तो पूरी दुनिया की निगाहें धर्म नगरी Ayodhya पर टिकी रहेंगी। हालांकि इस पल के साक्षी देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी समेत 8000 ट्रस्ट द्वारा निमंत्रित मेहमान होंगे। लेकिन इसी बीच राम मंदिर ट्रस्ट की तरफ से एक बड़ी खबर सामने निकल कर आ रही है। राम मंदिर ट्रस्ट की माने तो 17 जनवरी को होने वाले रामलला के नगर भ्रमण के कार्यक्रम को अब नहीं किया जाएगा। हालांकि आपको बताते चलें, रामलला के Pran Pratishtha का कार्यक्रम 16 जनवरी से शुरू हो जाएगा और 22 जनवरी तक यह कार्यक्रम चलेगा। यानी कि 7 दिनों तक रामलला की Pran Pratishtha का पूजन अर्चन काशी के वैदिक विद्वान संपन्न करेंगे। इतना ही नहीं, विश्व हिंदू परिषद के राष्ट्रीय प्रवक्ता अ-, अशोक तिवारी ने बताया कि Pran Pratishtha का कार्यक्रम 16 जनवरी से प्रारंभ हो जाएगा। 17 जनवरी को रामलला की प्रतिमा का राम मंदिर में भ्रमण कराया जाएगा। इसके साथ ही गर्भगृह का शुद्धिकरण होगा। तो वहीं 18 जनवरी से अधिवास प्रारंभ होगा। दोनों समय जलाधिवास होगा। साथ ही सुगंधित और गंधाधिवास भी इसी दिन होगा। इसके सा-, अलावा 19 जनवरी को प्रातःकाल फल अधिवास और शाम को धान्य अधिवास का कार्यक्रम होगा। इसी तरह 18 जनवरी को सुबह पुष्प और रत्न अधिवास तो शाम को धृत अधिवास का कार्यक्रम संपन्न होगा। इसके साथ ही 21 जनवरी को शर्करा मिष्ठान और मधु अधिवास होगा तो शाम को औषधि और शय्या अधिवास होगा। इसके बाद 22 जनवरी को प्रभु राम अपने भव्य महल में विराजमान।